आ जाता है, किसी को इतना ना डराओ कि उसके दिल से डर खत्म हो जाए। भारत के लिए समस्या है कि हमें बैलेंस लेके चलना है, ना हमें अमेरिका की ओर झुकना है, ना हमें रूस की ओर झुकना है। हमें दोनों से ज़रूरत है और दोनों से सावधान रहने की ज़रूरत है। हालाँकि क्वाड ग्रुप में भारत ने अमेरिका का साथ नहीं दिया, एक न्यूट्रल स्टैंड को अपनाया है। यूएनओ में भी भारत ने एब्सटेन करके मत ना डाल के वो भी एक तरह के न्यूट्रल स्टैंड को अपनाया है। जी बीस में भी भारत बहुत कुछ नहीं कहने वाला है रूस के खिलाफ। हमें बैलेंस लेके चलना है, अमेरिका के कहने पे हम लोग को नहीं आना है, क्योंकि अगर हम अमेरिका के कहने पे चले आएँगे तो रूस हम चाइना के फेवर में चला जाएगा, क्योंकि वो भी देखेगा कि भैया आप अमेरिका के गुण गा रहे हैं तो वो किसके गुण गाने लगेगा, चाइना का। और ये चाइना ही चा, चाइना यही चाह ही रहा है, क्योंकि उधर यूक्रेन को कब्जा कर लेगा, यूक्रेन ले गया रूस, अब ताइवान लेके चला जाएगा चाइना, इसके बाद स्प्रेटले द्वीप लेगा, इसके बाद पारासेल आइलैंड लेगा, ये चाइना के लिए प्लस पॉइंट होगा। अतः चाइना को रोकने के लिए हमें रूस के साथ रखना ज़रूरी है, साथ साथ अमेरिका का भी साथ देके चलना ज़रूरी है। तो हमें काफ़ी मतलब बीच बचाव लेकर चलना चाहिए। सबका कारण है नाटो। नाटो और अमेरिका के चक्कर में पूरी दुनिया आज सफ़र कर रही है। हमारे देश का सेंसेक्स नीचे गिर गया, दस लाख करोड़ रुपए जो हमारे सेंसेक्स है, पाँच परसेंट सेंसेक्स नीचे चला गया हमारा शेयर मार्केट, यानी लगभग 2000 अंकों की गिरावट देखी गई है, जिसे वैल्यू में कहेंगे तो 10 लाख करोड़ का। ये नाटो आई इन लोग के चक्कर में, ये आपस में जब तक दुनिया में ये दोनों देश हैं, अमेरिका और रूस, हमेशा गोलियाँ चलती रहेंगी। अरे वही छोटका है ससुरा चाइना, ये पूरी दुनिया में गोलियाँ चलवाते रहेंगे। हम लोग को न्यूट्रल बैलेंस लेके चलना है, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अमेरिका से दोस्ती, दुश्मनी तो खतरनाक होती है, दोस्ती और खतरनाक होती है, ये किसी के नहीं होते हैं सर। और अमेरिका के पिछले कर्मों को हमें नहीं भूलना चाहिए। याद कीजिए 1971 में जब जंग चल रही थी तो रूस हमें बचाने आया था, चालीसवां बेड़ा भेजा था, और यही अमेरिका है जो परमाणु बम से मारने की धमकी दिया था, अपना सातवां बेड़ा भेजा था। 1965 में जब हमारे यहाँ अकाल पड़ा था तो अमेरिका हमें सुअरों को खाने वाला गेहूँ दिया था। किस मुँह से अमेरिका आज हमसे मदद मांग रहे हैं यहाँ पे भैया? जब 370 लगा था तो इसमें सात रूस ने हमारा दिया था। यूएनओ में कश्मीर में जब जब मुद्दा आया था तो यूएनओ कहता था कि वहाँ के लोगों से पूछिए क्या होगा, तो रूस वहीं पे रोक लगाता था। हम कैसे भूल सकते हैं रूस को? रूस ही हमें सबसे ज्यादा हथियार दिया। आज भी भारत में 80 परसेंट हथियार रूस से ही आ जाते हैं, हम इसको नहीं भुला सकते हैं। उन्नीस में जब भारत ने अपना परमाणु बम परीक्षण किया था, पूरी दुनिया खिलाफ हो गई थी, रूस साथ खड़ा था। आपको याद है कि नहीं इन दोनों की जोड़ियाँ, इन लोगों ने परमाणु परीक्षण किया था, उसके बाद कोई हमें आँख उठाकर नहीं देख सकता था। तो उस समय भी रूस की बात हम लोग को याद रहना चाहिए। 1999 में जब करगिल की लड़ाई हुई थी तो अमेरिका ने अटल बिहारी वाजपेयी से कहा था कि हम परमाणु बम मार देंगे भारत के ऊपर, तो अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि हम आधा हिंदुस्तान खोने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम वचन देते हैं कि सुबह का सूरज पाकिस्तान नहीं देख पाएगा। तो पाकिस्तान, अमेरिका अपना परमाणु बम लेके भागा था। याद कीजिए अभिनंदन की जी का फाइटर पायलट जो थे इनके ऊपर इनके ऊपर जहाज़ से जो स्ट्राइक किया गया था, वो जहाज़ भी पाकिस्तान को अमेरिका ने दिया था, एफ़ सोलह जहाज़। आज भी हमारी ज़रूरत रूस ही पूरा करता है। एस फोर हंड्रेड के दम पर आप हम चाइना को चैलेंज करते हैं। किसने दिया? रूस ने दिया। विक्रमादित्य किसने दिया? रूस ने दिया। उन्नीस में हम लोग जब अंतरिक्ष में क्रायोनिक इंजन की ज़रूरत थी, रूस अपने आठ क्रायोनिक इंजन दे रहा था, अमेरिका ने उस पर प्रतिबंध लगा दिया, जिस वजह से हमारा परमाणु कार्यक्रम अंतरिक्ष कार्यक्रम लगभग 20 साल पीछे चला गया यहाँ पर। आज भी चंद्रयान में अमेरिका के जगह पे रूस हमारी मदद कर रहा है। तो रूस हमेशा से हम लोग के साथ रहा है। आज देखिए, परमाणु पनडुब्बी चाहे चक्र हो, नेपरा हो, अरिहंत हो, इसमें रूस हमारी मदद कर रहा है। A K two zero three rifle की फैक्ट्री हो, रूस मदद कर रहा है। चाहे सुखोई जहाज़ जो हमारी वायुसेना का रीढ़ है, रूस ने हमें दिया है। ब्रह्मोस जहाज़ दुनिया का सबसे खतरनाक सुपरसोनिक क्रूज जहाज़ मिसाइल है जिससे चाइना डरता है, किसने दिया है? रूस ने दिया है। तो हमें बैलेंस लेके चलना है। कहीं ना कहीं सेना में रूस मदद करेगा, लेकिन अमेरिका से हम लोग को भी संबंध बना के रखना है। चाइना को जब कंट्रोल करने की बात बारी आएगी तो रूस नहीं सुनेगा, तब हमें अमेरिका को लाना पड़ेगा। इस दुविधा में हम लोग हैं कि अमेरिका का साथ दें कि रूस का साथ दें। इसके लिए सबसे अच्छा रास्ता क्या होता है, समझिए। मान के चलिए हमारे दो बहुत करीबी आदमी है, उन दोनों का बियाह पड़ गया, वो कह रहा है कि हमरे बियाह में आना, वो कह रहा है हमरे बियाह में जाएगा, तो भैया हम एक में जाएँगे तो दूसरा से संबंध खराब हो जाएगा। एक काम करते हैं, वही दिन हम अपने बियाह कर लेते हैं, बाले बातें खत्म हो जाएगा, भैया हम अपने बियाह में बिज़ी थे। इसी वजह से सबसे अच्छा तरीका है ना हम रूस के फेवर में जाएँगे और ना ही हम अमेरिका के फेवर में जाएँगे। सबसे अच्छा तरीका है मोदी जी को अपनी सेना को बोलिए कि गलवान घाटी में दो किलोमीटर आगे घुस जाए। गलवान घाटी में जैसे दो किलोमीटर आगे घुसेगी, लड़ाई तो करना नहीं है, उलझा के रखना है। दो किलोमीटर जहाँ आगे घुसेगी उधर से चाइना वाले घुस जाएँगे, फिर वैसे ही स्टैंड ऑफ़ हो जाएगा। दो तीन महीना चलेगा, अमेरिका कहेगा ए बोलना रे रूस को, कहे हम कुछ करें, हम तो खुद ही लड़ रहे हैं चाइना से यहाँ पे, तो हमला दोनों शांत के शांत रहेगा। और इससे एक और फायदा होगा, चाइना इधर उलझा रहेगा तो ताइवान पे हमला नहीं करेगा, नहीं तो इसे पूरा यही भी बहाने निपटा देगा ताइवान को। आपको क्या लगता है भारत को इधर उलझा देना चाहिए कि नहीं उलझा देना चाहिए? वरना आप मना करेंगे तो कोई ना कोई देश इस तरह से आपको कहेगा कि भैया हमारा साथ दो, उससे अच्छा हम खुद उलझे हुए हैं, बातें खत्म। रूस की जगह पे कोई भी देश रहता तो अपनी सिक्योरिटी को लेकर चिंतित होता ही। आप खुद सोचिए, अमेरिका यहाँ पे है, क्या मैक्सिको देश में अगर रूस अपनी सेना लगाएगा तो क्या अमेरिका चुप रहेगा? नहीं चुप रहेगा ना। कोई भी देश देखेगा कि आप यहाँ सेना लगा क्यों रहे हैं, तो आप ही बताइए, अमेरिका अपनी नाटो सेना अगर यूक्रेन में लाएगा तो रूस के बॉर्डर से सटा देगा, तो रूस कैसे चुप रह सकता है? अपने देश पर बीतता है तो सबको खराब लगता है। आप ही बताइए, भारत है यहाँ पे, भारत के नीचे यहाँ श्रीलंका है, अगर पाकिस्तान अपनी फौज श्रीलंका में लगा देगा और श्रीलंका उसको परमिशन देगा तो भारत धोएगा कि नहीं धोएगा उसको? हम लोग को कैसे खराब लगता है जैसे चाइना अपना स्ट्रिंग ऑफ़ पल्स लाता है यहाँ पे। तो हर देश को अपना सुरक्षा चिंता को ध्यान में रखना पड़ता है। और इसमें सिंपल सा बात है, यूक्रेन को कोई उससे उसका देश नहीं मांग रहा है रूस। रूस का केवल यही करना है कि यूक्रेन डिसाइड एक लिखित दे दे कि वो कभी भी नाटो सेना में शामिल नहीं होगा। यूक्रेन को यह सोचना चाहिए कि नाटो में शामिल होने से अमेरिका को फ़ायदा है, वो दुश्मनी निकालेगा रूस से। क्या जाता है यहाँ पे, पूरा देश बच जाता, उसके लोग मरने से बच जाते, क्या काम आया नाटो? तो यहाँ यूक्रेन को सोचना चाहिए कि बहुत ज़्यादा जीत पालने से कोई घास फ़ायदा नहीं होता है। और हमेशा एक चीज़ याद रखना चाहिए, यूक्रेन हो, हम हो या आप हो, हम अपना पड़ोसी नहीं बदल सकते, दोस्त बदल सकते हैं। इसलिए दोस्त से संबंध बने बिगड़े, लेकिन पड़ोसियों से हमेशा संबंध अच्छा रखना चाहिए, क्योंकि हमेशा काम पड़ोसी आते हैं। यूक्रेन का पड़ोसी रूस है और ये ना अमेरिका दोस्त है तो हमेशा एक चीज़ को ध्यान रखना चाहिए, किला सुरक्षित करने के लिए पड़ोसी का सुरक्षित होना ज़रूरी है। यूक्रेन को हठधर्मिता छोड़नी चाहिए, आप यूरोपीय यूनियन में शामिल हो जाए, नाटो जैसे सैन्य संगठन में नहीं शामिल होना चाहिए। क्या ये फिनलैंड बेवकूफ़ था, स्वीडन बेवकूफ़ है जो इन लोगों ने नाटो की सदस्यता नहीं लिया? यूक्रेन, रूस ने धमकी दिया, फिनलैंड ले लेगा तो तोड़ो तोड़ देंगे। क्या कर लेंगे लोग ये रूस का? दूसरा बीपीएससी का जो प्रैक्टिस सेट है बाबू, वो आ चुका है।